कि अगर इस देश में भारत संवीधहान और मंदल कमिशन न होता तो मैं कभी यह दोटा और आप-सामने खड़ा तो जिस सीड़ी से चलकर मैं आया हूं वो सीड़ी मेरे आंखों के सामने तोड़ी जा रही और मंच पराकर कि मैं आपसे तालियां बजवाने के लिए वह बात कहूं कि सब लोग खुश हो जाएं और कल को मुझे वाइस चैंसलर बना दें वह वाइस चैंसलरी किस काम की है कि कल वापस जा कि जब मेरे लोग मुझसे पूछेंगे मेरी नौकरी बरबाद हो गई सिक्षा बरबाद हो गई रोजगार बरबाद हो गया तुम उन लोगों के साथ बैट करके कह रहे थे जै भीम जै मंडल ये सबसे बड़ा खत्रा है उन लोगों को पहचानिये जो आपके वेरचारिक दुश्मन हैं मैं OBC समाज से आता हूँ और मैं OBC समाज को इक शिकायत करता बिहार में और उत्तर प्रदेश में आद हिंदू सभाव बनाए और जब हिंदू लोगों प्रामणों के पास घर और उनसे कहें कि मैंने आद हिंदू सभा बनाया इसकी membership लिलो तो प्रामणों ने का हम हिंदू थोड़े हैं हम तो आर यहां तब चाहरा साब खड़े हुए और उन्होंने वो परचा फाड़ के कहा, जब तुम हिंदू, हम तो ये समझते थे दोनों एक हैं, और जब तुम हिंदू नहीं, तो हम भी हिंदू नहीं, और उन्होंने उसका नाम बदल कर कहा, डिप्रेस्ट क्लासेज लीग, बैकवर्ड क्लासेज लीग, उन्हें 48 में उसका लखनों में समिनार कराया, और उसके देश्टा करने के लिए पेरियार और डॉक्टर अम्बेटकर को बुलाया, तब जाके बहुजा नेका बनी थी, बस खत्रा ये है कि उन लोगों को पढ़नी नहीं दिया गया, पनवाडी घरों में रसी उद्याल सिंग चोरसिया का नाम नहीं है, मेरे अपने यादो घरों में पेरियार ललाई सिंग यादो का नाम नहीं है, पेरियार ललाई सिंग यादो ने क्या कहा था, मैं उनकी बात कहके रहा हूँ, बलिदान नसिंग का होते सुना, बकरे बलिवेदी पर लाए गए, नकाटे टेड़े पादब गए सीधों पर आरे चलाए गए विश्धारी को दूद पिलाया गया विशहीन सदा तड़ पाए गए यह का था पेरियार ललाई सिंग्या दोने और जब त्रिवडी संग बना 1930 में बिहार में और बाद में अर्जक संग बना उत्तर प्रदेश में इन दोनों का नारा क्या था ब्रह्मणवाद की क्या पहचान गिटपिट बोले करे नकाम और मनववाद की क्या पहचान ब्रह्मण भंगी एक समान जिसमें समता की चाह नहीं वह पढ़ियां इंसान नहीं समता बिना समाज नहीं, बिन समाज जनराज नहीं, जो जमीन को जोते बोए, वो जमीन का मालिक होए, सब को सिक्षा, सब को काम, वरना होगी नीध हराम, हमारे डक्टर लुहिया ने कहा, सो में पिछड़ा पावे सो में साथ संसो पाने बाधी गाट तब उसको जदेव वाबू राम सुरू वर्मा ने नारे को आगे बढ़ाया कि सो में नब्बे शोशित हैं शोशितों ने ललका रहा है धन धर्ती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है दस का शाशन नब्बे पर नहीं चलेगा नहीं चलेगा जो जमीन को जोते बैव वो जमीन का मालिक होए और राश्पती हो या भंगी की संतान सबको सिक्षा एक समान सबको सिक्षा सबको काम वरना होगी नीध हराम और सबको सिक्षा दे न सके जो वो सरकार निकम्मी है और जो सरकार निकम्मी है वो सरकार बदलनी है आप नेताओं के गुलाम बन गए इसलिए क्योंकि आप एक जुट नहीं रहे अचानक कोई नेता आके कहता है कि आप चलो हिंदू धरम खत्रे में है अरे उससे रोक के पूछिए हमारा स्कूल और बिश्विद्याले खत्रे में है तब तुम क्यों नहीं आए मेरी नौकरी कोरोना में चली गई तब तुम क्यों नहीं आए हमारी अर्थ बेवस्था डूब गई तब तुम क्यों नहीं आए और 85% हिंदू तब बनाते हो जब मुसलमानों के खिलाब धंगा कराना होता है और उसके बाद दलित महिला थी, सुनिए, दलित महिला थी उत्तराखंड में, खाना बनाकर स्कूल के बच्चों को खिलाती थी और दलित महिला की जाती देखकर समण बच्चों ने कहा हम खाना नहीं खाएंगे तब हिंदू धरम खत्रे में क्यों नहीं आया ये मेरा सवाल है उस महिला की जाती देखते हो क्योंकि वो दलित है इसलिए हम खाएंगे नहीं पूछिए उन लोगों से दो अप्रैल के भारत बंद के दिन वो लोग कहां थे जो केंदर से लेकर के राज्ज में सत्ता में बैठे थे और दलित सीटों पर चुन करके गए थे। पूछिए उन लोगों से थर्टीन पॉइंट रोष्टर आया तो वो कहां थे पूछिए उन लोगों से नई सिक्षा नीत के नाम पर जब सब बेचा जा रहा है और आज आप कहरो पाकिस्तान कब्रिस्तान इस देश में हिंदो मुस्लिम की आग तब लगाई जाएगी जब द पूछना जरूरी है और आपने मुझे आमंत्रित करने का जोखिम लिया था मैं अपना काम करके जा रहा है आपने ये बात जो कही थी ऐसे मंचों पर आप हमें नहीं भी बुलाएंगे तब भी भारत के समिधार मंडल कमिशन एक नौकरी दे दी है हम वहां गुजारा कर ले थे मेरी सिक्षा मेरी रोजगार मेरी नौकरी और मेरे देश को बेचने वालों के साथ क्यों खड़े थे यह सवाल आपसे पीड़ियां पूछेंगी मैं जानता हूं कि मेरी बातों का कोई असर ने होगा पता नहीं अगली बार आप बुलाएंगे विकी ने बुलाएंगे मैं यह बात कहके जा रहा हूं जंगल में आग लगी चिड़िया पानी डाल रही थी और कुछ चिड़िया उस पेड़ से उड़ नहीं रही थी कविता लिखी है कि लाग लगी इस व्रिक्ष को जलने लागे पात उड़ते क्यों नहीं पक्षियों जब पंक तुम्हारे पा आपके लोग आपको छोड़ करके जो चले गए अपनी सत्ता और कुर्सी के लिए बाबा साहब के सबसे अच्छे वारिस सबसे बड़े वारिस ने एक किताब लिखी है उसको पढ़िएगा चमचा यूग उसकिताब में कई किस्म के चमचे लिखे हैं 1932 में पूना पैटाज लोग कहते हैं गांधी बनाम गोडसे गोडसे की मुर्ती और गोडसे के नाम पर इस देश में दंगा बाबा साहब ने कहा और ये बात हमें समझनी चीए अपने पुर्खों का केवल नाम लेके फोटो प वहाँ आप खड़े हैं तब डॉक्टर अम्मेट कर रोए थे पुना पैट जब करके आए गांधी को तीन गोलियां मारी थी उन लोगों ने जो आशाशन कर रहे हैं वो हमसे कहते हैं हमारे पुर्खे ने गांधी की जान बचाई है उन्होंने तीन तीन गोलिया गांधी की सीने में मारी हैं हम वो लोग हैं और आखरी बात कहके जा रहा हूं इस देश में बहस चला रहे हैं यह गांधी बनाम गोडसे आप गांधी के साथ हैं कि गोडसे के साथ हैं मैं कहता हूं गांधी बनाम गोडसे में हम गांधी की हत्या करने वाले नहीं गांधी का जीवन बच लोहिया के साथ हैं यह हमारी विरासत है आने वाली पिडियां हमसे पूछेंगे साहब कि जब देश लुट रहा था आपके बच्चों का भविश्च बरबाद किया जा रहा था दंगाई बनाया जा रहा था तब आप